एमआरपी पे मैंने डिस्काउंट कर दिया 10 परसेंट को हम लिख सकते हैं नौ बटे दस, तो उसकी वैल्यू एक्चुअल बन गई थी दो लाख बाईस हजार पांच सौ रुपए, जो भी बनी हो गुणा भाग चेक कर लीजिएगा। फिर वो उस चीज को बेच रहा था शायद दो लाख सोलह हजार में, तो मैंने कहा दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आएगा, नौ हजार रुपए होगा, तो नौ हजार का डिस्काउंट है दो लाख पच्चीस हजार में, परसेंटेज के लिए हंड्रेड से मल्टीपल कर दीजिएगा, नौ पर चार परसेंट वैल्यू बन जाएगी। क्लियर? तो उसके बाद चेंज कर दिया था आंसर। अच्छा चलिए इसका जल्दी से बताइए, इसका आंसर बताओ जल्दी से। चारू मैंने रिपीट कर दिया क्वेश्चन, इसका आंसर बताओ फटाफट, आंसर बताओ तेजी से, सॉल्व करो, थोड़ा जूम कर दीजिए प्लीज। जूम कहां से हो, जूम कर दे, बताओ भाई। अरे ये तो बहुत ज्यादा जूम हो गया, ये लीजिए जूम कर दिया भाई, ठीक। आकांक्षा जूम कर दिया बेटा, अब दिख रहा है सर? थोड़ा जूम कर दीजिए, ठीक, देखिए अब दिख रहा होगा। सॉल्व करो भाई, सॉल्व करो, जल्दी से सॉल्व करो, इसका आंसर बताओ फटाफट। अर्जुन, अर्शद बताओ, बहुत बढ़िया। आकाश द्विवेदी बताया चार सौ पंचानवे, दूसरा आंसर आया चार सौ पंचानवे। मैच कराओ अर्जुन, अर्जुन, शत्रुघ्न, ज्योति, रूपांशी, दीपाली, कोई भी। चार सौ पंचानवे, हितेन भी बताना है चार सौ पंचानवे, बहुत बढ़िया। विक्रम उल कहना है चार सौ पंचानवे। प्रशांत ग्यारह सौ पचपन, बहुत बढ़िया, प्रशांत बता रहा है ग्यारह सौ पचपन। बहुत ज्यादा जूम हो गया, गजब सर जी। आकांक्षा अच्छा ज्यादा जूम हो गया, क्या नहीं दिख रहा है क्या? लो भाई थोड़ा सा कम कर दे रहा है, इसीलिए कहते हैं जूम वूम ज्यादा ना बताया करो। ये लीजिए अब दिख रहा है, हमें तो टीएफटी में दिख रहा है, है ना। ग्यारह सौ पचपन, आठ सौ पच्चीस, बहुत ज्यादा जूम हो गया। सबको दिख रहा है क्वेश्चन? दिख रहा है मुझे, इधर टीएफ दिख रहा है। चलिए चेक कर लेते हैं, ग्यारह सौ पचपन एक्चुअल आएगा, बहुत बढ़िया। चेक करते हैं क्या था क्वेश्चन को, बस कॉन्सेप्ट अप्लाई करे रही, कभी गलत हो ही नहीं सकता। अपनी वस्तुओं पर एक सौ बीस प्रतिशत से बढ़ाकर चिंतित करता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये होता है कि उसकी जो भी कॉस्टिंग है उस पर वो टैगिंग एक सौ बीस परसेंट की एक्स्ट्रा कर रहा है। तो यहां पे कॉस्टिंग वैल्यू गिवन थी, आपने कहा अगर सात सौ पचास रुपए की उसकी कॉस्टिंग है और इस पे वो एक सौ बीस परसेंट इंक्रीमेंट करके करता है तो आपको अगर सीधे दो सौ बीस बटे सौ हो जाएगा, उसमें क्या दिक्कत है? दो सौ बीस बटे सौ हो गया और फिर इसमें तीस परसेंट की छूट देता है, यानी ये होल्ड एज ए कैसे बिहेव करने लगी एमआरपी, और इस पे अगर तीस परसेंट की छूट दे देगा तो हम कहेंगे अगर तीस परसेंट की छूट दे देगा तो ये वैल्यू कितनी बच जाएगी, सत्तर बटे सौ या सात बटे दस, जो भी आप करेंगे। जैसे इस वैल्यू को आप सॉल्व करोगे ये ग्यारह सौ पचपन रुपए बन जाएगा। जिस जिसने इसका आंसर ग्यारह सौ पचपन बताया था उन सबका सही है। क्लियर हो गई बात, पॉइंट्स क्लियर हुआ? ग्यारह सौ पचपन वाले अपने खाते में नंबर जोड़ लीजिएगा। क्लियर है, पॉइंट्स क्लियर है?
क्लियर है? पॉइंट्स क्लियर है क्या? ग्यारह सौ पचपन, यस करके ओके करिए। सबको क्लियर है? यस करके ओके करो, यस करके ओके करो। तो अगले क्वेश्चन पे चले, जल्दी जल्दी सॉल्व करो भाई। यस सर, ठीक है, एक स्टेप आगे चलते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। टेस्ट का तीसरा क्वेश्चन, यस करके ओके करो। अर्जुन क्लियर है सबको? यस करके ओके कर दीजिए। चलिए वीडियो को लाइक वाइक कर दिया करिए, है ना, लाइक कर दिया करिए। क्वेश्चन नंबर दूसरा भी कंप्लीट है, क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये आ गया तीसरा। क्या रहा है, ध्यान से करिएगा। दो विषय अंग्रेजी और हिंदी के परीक्षा में संजय के अंकों का अनुपात सात अनुपात ग्यारह है। यदि अंग्रेजी की तुलना में उसे हिंदी में बीस अंक अधिक मिले हो तो अंग्रेजी में उसे कितने अंक मिले? सिंपल सा क्वेश्चन, तुरंत सॉल्व करिए इसको तेजी से। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, ओरल सॉल्व हो जाएगा। सॉल्व करो तेजी से। अब स्पीड से हम लोग क्वेश्चन करते हुए चलेंगे क्योंकि क्वेश्चन है ज्यादा। चलिए सॉल्व करिए, सॉल्व करो जल्दी से। पच्चीस पैंतीस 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 पैंतीस, बहुत बढ़िया, गुड, पैंतीस आंसर होगा। आपको क्या कह रहा है, दो विषय में रेशियो वाला कॉन्सेप्ट सिखाया है। ये एक हो गया इंग्लिश और एक हो गया ये हिंदी। कह रहा है दोनों में रेशियो कितने का है, सेवन इस टू इलेवन का है। और कह रहा है अंग्रेजी की तुलना में हिंदी में बीस अंक उसको अधिक मिले। हमको कितना अधिक दिखा, चार। चार बराबर अगर बीस के है तो आप कहोगे एक बराबर कितने, पांच। तो इंग्लिश में कितने अंक मिल गए, उसको मिल गए पैंतीस। यही इस क्वेश्चन का आंसर है। क्लियर हो गई बात, पैंतीस पैंतीस पैंतीस, सही है सबका। एक स्टेप आगे चलते हैं, इसकी भी कहानी कंप्लीट है। क्लियर, ठीक। क्वेश्चन नंबर चौथा, ये आ गया आपका चौथा। सॉल्व करिए, एजेस का क्वेश्चन है, कराया हुआ है, सिखाया हुआ है। सॉल्व करो जल्दी से। सिम्मी और सीमा की वर्तमान आयु का अनुपात पांच अनुपात चार है, नौ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात आठ अनुपात सात हो जाएगा। सिम्मी की वर्तमान आयु क्या है, सॉल्व कर दो तुरंत, स्पीड से सॉल्व करो। अर्जुन आंसर बताओ तेजी से। अब हम लोग तेजी से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, स्पीड से करते हुए चलिएगा। सॉल्व करो, सॉल्व करो। प्रशांत पंद्रह, मैच करो भाई, पंद्रह बताया है जल्दी से। चलिए चेक कर लेते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन था। ये हो गया एजेस, एजेस में कहा था हमेशा वर्तमान को ध्यान रखिएगा। ये हो गई सिम्मी और ये हो गई सीमा, ये हो गई सीमा। अब क्वेश्चन ने क्या कहा, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात ये है वर्तमान, वर्तमान आयु का अनुपात है फाइव इस टू फोर। तो मैंने कहा अगर ये रेशियो में वैल्यू है तो आप कहोगे ये वहां पे कोफिशिएंट लगा है। इसके बाद इनकी आयु का अनुपात आठ अनुपात सात हो जाता है, लेकिन कितने वर्षों बाद, नौ वर्ष बाद। तो मैंने कहा नौ वर्ष बाद एक्चुअली ये कितने के होंगे, आपने कहा ये नौ साल बढ़ेगी तो इसका मतलब कितने के, फाइव एक्स प्लस नाइन। ये कितने के, ये आपने कहा फोर एक्स प्लस नाइन। और यही कह रहा है दोनों के बीच जो रेशियो है वो एक्चुअल हो जाता है आठ सात। सॉल्व कर दीजिए, अब कुछ बचा नहीं।
ये मैंने कहा ये वैल्यू और ये वैल्यू और इस वैल्यू के बीच में रेशियो ने कहा कितने का? आठ सात। पैंतीस बत्तीस, पैंतीस हो गया, बत्तीस हो गया, कितने का डिफरेंस? तीन का डिफरेंस। तीन बराबर कितने के? आपने कहा नौ के, तो एक बराबर भैया कितने के? आपने कहा तीन के। क्वेश्चन ने क्या पूछा? सिम्मी की वर्तमान आयु, सिम्मी कहाँ है? ये है। पांच का मतलब कितना हो गया? पांच तिहाई पंद्रह, इसका पंद्रह आंसर हो जाएगा। जिस जिसने पंद्रह बताया सब सही है, पंद्रह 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 सही है सबका आंसर। क्लियर हो गई बात? क्वेश्चन क्लियर हो गया? एजेस टॉपिक आपको पढ़ाया था, वहां पे सिखाया था कुछ भी बोले बस वर्तमान पकड़ते रहिए, कभी गलत हो ही नहीं सकता। सर जी सम्स को देखकर माइंड घूम जाता है मेरा। आकांक्षा कोई बात नहीं, सम को देख के माइंड घूम जाता है, ठीक है, दो दिन बाद और मेहनत करते रहोगे इसी तरह तो सम देखकर घूमने लगेगा, ठीक है, आप नहीं घूमोगे, निश्चिंत रहो, टेंशन मत लो बस। क्लियर? एक स्टेप आगे चले, चलिए क्वेश्चन नंबर चौथा भी कंप्लीट है, यस करके ओके कर दिए, ठीक। चौथे के बाद में पांचवा क्वेश्चन नंबर पांचवा कह रहा है छह तथा बारह का तीसरा अनुपातिक खोजे। सिंपल सा, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन, छह तथा बारह का तीसरा अनुपातिक खोजे, सॉल्व कर दो जल्दी से। छह तथा बारह का तीसरा अनुपातिक खोजे, सॉल्व कर दो जल्दी से, स्पीड से सॉल्व करिए, अब तेजी तेजी क्वेश्चन करने हैं। छह तथा बारह का तीसरा अनुपातिक खोजिए, चलिए चेक कर लेते हैं। ये आपको रेशियो में कराया था, तीसरा अनुपातिक का मतलब क्या है, यानी ट्रिपलेट रेशियो जानना चाहता है। अर्थात हम कह सकते हैं अगर छह बारह और तीसरे की वो बात कर रहा है तो तीन संख्या बनी, और तीन संख्या में रिलेशन सिखाया था क्या होता है, आपको बताया था ए अपॉन बी बराबर बी अपॉन सी की वैल्यू दिखती है, तो आप कहोगे क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी हो जाएगी, बारह दूनी चौबीस। जिस जिसका आंसर चौबीस है वो सबके सब सही है, चौबीस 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 सबका आंसर सही है। बारह बटे चौबीस नहीं चौबीस आएगा भैया, चौबीस चौबीस चौबीस, मंजू चौबीस आएगा, अंकित चौबीस चौबीस, ज्योति चौबीस, सही है भाई, गुड। इसके बाद पे एक स्टेप और आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पांचवा भी कंप्लीट है। सिक्स्थ, सिक्स्थ देख लेते हैं, ये लीजिए छठा क्वेश्चन सॉल्व करिए तेजी से। कह रहा है वसीयत के अनुसार इक्कीस लाख पच्चीस हजार रुपए की संपत्ति को पुत्र और पुत्री में सात बटे छह अनुपात पांच बटे तीन के अनुपात में बांटा गया, पुत्र का हिस्सा कितने रुपए में मिला? सॉल्व कर दीजिए। खुशबू पैंतीस, पैंतीस बेटा आंसर नहीं था, चौबीस होगा, ठीक, सॉल्व करो। इसका आंसर जल्दी से बताओ, इसका आंसर बताओ, पुत्र को कितने रुपए मिलेंगे? सॉल्व करो, सॉल्व करो, जल्दी से सॉल्व करो।
चलिए चेक करते हैं। इस क्वेश्चन को भी रेशियो में सिखा रखा है, गड़बड़ मत करिएगा। देख रहे होंगे आपकी स्पीड खुद बढ़ रही है अब, ठीक है? आप सोचा मत करिए कि नहीं, सब आदत बन जाती है, एक बार प्रैक्टिस जब हो जाती है। आप कह रहे हो वसीयत के अनुसार इतने रुपए टोटल थे और ये कह रहा है पुत्र और पुत्री में, तो मैंने कहा अगर एक साइड पे हमारा ये पुत्र हो गया, एस फॉर सन हो गया, डी फॉर डटर हो गई, और सात बटे छह बटे पांच बटे तीन, तो आप कह सकते हो सात बटे छह बटे पांच बटे तीन, ये वैल्यू क्या बन जाएगी? आप कहोगे इसका मतलब ये हो गया सात बटे दस के। क्लियर? यानी हमने कहा रेशियो कितने का एक्चुअल सात बटे दस का है, यहीं से कंपेयर कर दीजिएगा। हमको क्वेश्चन ने पूछा है पुत्र का हिस्सा कितना होगा, तो पुत्र की वैल्यू है सात, टोटल कितने में सत्रह, ये हो गई वैल्यू सात, टोटल कितने सत्रह, और अमाउंट टोटल कितना गिवन था इक्कीस पच्चीस ट्रिपल जीरो। जैसे ही इसको सॉल्व करोगे आपको आंसर मिल जाता है। सॉल्व कर दीजिएगा, आठ लाख पिछहत्तर हजार शायद मिलता है, गुणा भाग चेक कर लीजिएगा, आठ लाख पिछहत्तर हजार, ये वाला जो आंसर जिसका आया होगा वो एक्चुअल सही है। गुणा भाग चेक कर लीजिएगा, आठ लाख पिछहत्तर हजार, बहुत बढ़िया, गुड अर्जुन सही है, आठ लाख पिछहत्तर हजार। क्लियर है? क्लियर है सबको? पॉइंट्स क्लियर हुआ? ठीक, यस करके ओके करो जल्दी से, यस करके ओके करो। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। नंबर ध्यान से जोड़िएगा, ठीक है, लास्ट पे बताइएगा जरूर कितने आए टोटल। एक क्वेश्चन एक नंबर के दिमाग से चलिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छह भी कंप्लीट, सात नंबर, ये लीजिए सात नंबर, सॉल्व करो तुरंत सात नंबर को। कह रहा है यदि पच्चीस हजार रुपए को ए बी तथा सी में एक बटे दस अनुपात एक बटे छह अनुपात एक बटे पंद्रह के अनुपात में बांटा जाए तो सी को क्या मिलेगा? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, सॉल्व करो तुरंत ही, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, सॉल्व करो, सॉल्व करो, सॉल्व करो जल्दी से। ये सब होशियार हैं, हमको कुछ नहीं आता। अरे आकांक्षा कोई होशियार नहीं है, तुम भी होशियार हो, तुम बातें बहुत कर रही हो, है ना। क्वेश्चन को ध्यान दो। चलिए, राधे राधे सर। अरे शेरा कहाँ थे तुम इतने दिनों से? राधे राधे भैया, आकांक्षा, ये सब होशियार है, हमको कुछ नहीं आता। अरे सब आता है, ठीक। आकांक्षा खत्म, पांच हजार, पांच हजार, अर्जुन नाइस है, गुड, पांच हजार आएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। आपको कह रहा है पच्चीस हजार को ए बी सी में, तो आप कहोगे ए बी सी में, ये कह रहा है एक बटे दस बटे एक बटे छह, अर्थात ये हिस्सा ए का हुआ, ये हिस्सा बी का हुआ, और ये वाला एक बटे पंद्रह, ये वाला हिस्सा किसका हुआ, सी का। तो हमने कहा ए टू बी अगर चेक करोगे तो आप कहोगे ए टू बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आप यहां से जब निकाल रहे होगे तो ए टू बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक बटे दस बटे में छह बटे एक, तो ये वैल्यू चली गई ऊपर, एक बटे छह, दो तिहाई छह, दो पांच दस, तो ये वैल्यू हो जाएगी तीन इस टू पांच। फिर आपने कहा बी इस टू सी की अगर हम बात करें तो बी इस टू सी की वैल्यू को लिखेंगे एक बटे छह बटे एक बटे पंद्रह, तीन पांच पंद्रह, तीन दूनी छह, तो ये वैल्यू बन जाएगी तीन और दो। तो आप कहोगे A to B to C की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो कहोगे नौ तीन दस, यही आ रहा होगा रेशियो, चेक कर लीजिएगा, नौ तीन दस आ रहा है क्या, गुणा भाग चेक कर लीजिएगा, ठीक, जो भी आ रहा हो गुणा भाग चेक कर लीजिएगा। कितना रेशियो आ रहा है? तीन पांच दो। सर अभी तक सभी सुनने सम सही थे, ठीक है, चलिए सर बताया था एक्सीडेंट, अरे ठीक है, चलिए अब यहाँ पे अगर हम रेशियो देखेंगे तो आपका एक्चुअल रेशियो कितना बन जाएगा, three is to five is to two. तो हम कह सकते हैं ये टोटल सम कितना मिलके पांच तीन आठ दो दस। क्वेश्चन ने कितना कहा, दस बराबर कितने के, पच्चीस हजार के, तो एक बराबर भैया कितने के, आपने कहा पच्चीस सौ के। क्वेश्चन ने पूछा सी का कितना होगा, पच्चीस दूनी पचास, अर्थात हो जाएगा पांच हजार। ये आपका आंसर सही हो जाएगा। क्लियर हो गई बात? तीन पांच दो, हाँ तीन पांच दो हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम से, एलसीएम से रेशियो निकाल लेंगे, निकाल आएगा। हाँ बिटिया एलसीएम से भी आ जाएगा, जैसे मनो वैसे करते जाइए, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। क्लियर हो गई बात? जैसे भी निकालना हो आप निकाल लीजिए। ये आंसर वैल्यू आ जाएगी तीन पांच दो से, तीन पांच दो से वैल्यू दिखेगी दस, दस बराबर पच्चीस हजार, तो एक बराबर पच्चीस सौ। सी की वैल्यू पूछी थी पच्चीस दूनी पचास यानी पांच हजार। क्लियर है? क्लियर है? तीन पांच दो, हाँ ज्योति तीन पांच दो, क्लियर। एक स्टेप आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, ये लीजिए। आठ नंबर क्वेश्चन को ध्यान से करिएगा। क्वेश्चन कह रहा है एल एम, आठ नंबर कहां गया भाई, छूट गया। ये आठ नंबर, आठ नंबर कह रहा है रिजवान के एक बक्से में लाल और नीली कांच की गोलियां रखी हैं। लाल तथा नीली गोलियां पांच अनुपात चार के अनुपात में है। पांच लाल गोलियां खो जाने के बाद अनुपात दस अनुपात नौ हो जाता है। उसके पास अब कितनी गोलियां बची हैं? सॉल्व कर दीजिएगा। लाइक कर दो, लाइक कर दो भैया, है ना, क्लास क्लास को लाइक कर दिया करो यार। चलिए आंसर बताओ जल्दी से, आंसर बताओ इस क्वेश्चन का, सॉल्व करो स्पीड से। अर्जुन, शत्रुघ्न, शेरा, मंजू, अपर्णा, ज्योति, शत्रुघ्न, ऋषि, आकाश, सुभाष, खुशबू, प्रशांत, मोहिनी, आंसर बताओ जल्दी से। ज्योति आंसर बताओ, अर्जुन, अर्जुन आंसर बताओ जल्दी से, स्पीड से सॉल्व करके जल्दी से बताओ, इतना समय कहां लगेगा, कल तक फिर करते रहेंगे, इतना समय लगेगा तो। सॉल्व करो जल्दी से, जल्दी से सॉल्व करो, इतना समय नहीं लगेगा भैया। चलिए चेक कर लेते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन था, अभी तक आ चुका होना चाहिए। आपसे कह रहा है रिजवान के एक बक्से में लाल और नीली ये कांच की गोलियां हैं। मैंने कहा ठीक, हाँ भाई आंसर आया, आकाश का आया कितना, चौदह। सर कैसे करूं, हॉस्पिटल में हूं। अरे शेरा आप आराम करो, है ना, आप आराम करो भैया। इंदु चालीस, चालीस, शत्रुघ्न चार, चार चालीस चौदह, जो भी आए अभी चेक करते हैं। चालीस, रागनी दो सौ बीस बटे सौ कैसे आएगा, दो सौ बीस बटे सौ कहाँ बिटिया, दो सौ बीस बटे सौ, दो सौ बीस बटे सौ कहाँ पे, ना। 220 बटे सौ पीछे वाला क्वेश्चन था क्या? रिकॉर्डिंग में चेक कर लीजिएगा। 220 बटे सौ मैंने नहीं बोला, ठीक है। अंकित छिहत्तर चालीस पैंतालीस। चलिए अब जो भी देखते हैं, अब यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है एक बक्से में रेड और ब्लू ये कांच की गेंदें रखी हैं, लाल तथा नीली गेंदों का रेशियो ये है जो फाइव इस टू फोर है, क्योंकि अगर ये अनुपात में तो बस यही ध्यान रखेगा, इसका मतलब ये फाइव एक्स है और ये वैल्यू कितनी है, फोर एक्स है। क्वेश्चन कह रहा है पाँच लाल गोली खो गई, अगर पाँच लाल गोली खो गई तो आप खुद बताओ ये वैल्यू कितनी बची होगी, फाइव एक्स माइनस फाइव ही तो बची होगी। और कह रहा है अब ये रेशियो जो है वो दस अनुपात नौ हो जाता है, तो हम कह रहे हैं अगर ये रेड है, ब्लू गोली तो उतनी है, और ये रेशियो इसने बोल दिया कितना हो गया दस बटे नौ। जैसे इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करोगे आपको वैल्यू दिखेगी पैंतालीस चालीस में पाँच का अंतर, पाँच बराबर पैंतालीस के तो एक बराबर कितने के आ जाएगा, नौ के आ जाएगा। अर्थात उसके पास प्रेजेंट टाइम में कितनी गोली हो गई, स्टार्टिंग में थी उसके पास कितनी, पैंतालीस और छत्तीस, अब कितनी हो गई, पाँच ये वाली कम हो गई तो उसके पास बची चालीस और प्लस छत्तीस, अर्थात ये वैल्यू कितनी है, छिहत्तर। तो जिस जिसने आंसर छिहत्तर बताया है वो एक्चुअल सबके सब सही है। Seventy six, seventy six, seventy six. ये हमारी क्लास के रिजवान भैया हैं क्या? अरे ज्योति रिजवान भैया, हाँ रिजवान भैया आप ही क्लास के हैं। ज्योति हैं, अच्छा कहाँ एब्सेंट रहती हैं ज्योति? ठीक, चलिए ये आ गया छिहत्तर पैंतालीस छिहत्तर छिहत्तर, सही है भाई, जिसने छिहत्तर बताया होगा वही अपने में एक नंबर जोड़ लीजिएगा। पॉइंट्स क्लियर हुआ? ये रेशियो यहाँ पे जो होता है इसकी वैल्यू कोफिशिएंट का अब समय पता चलता है कि इस एक्चुअल इसकी वैल्यू है क्या। क्लियर हो गई बात? अगर आप पांच चार से करते तो यहाँ पे गलत होने के चांस बढ़ जाते हैं। खुशबू पाल तीन पांच दो, हाँ बेटा तीन पांच दो वहां पे रेशियो बना था, ठीक है ना। चाहे ए टू बी करके चेक करिए या सीधे उनका एलसीएम ले लीजिएगा, एलसीएम जब आप लोगे तब भी वैल्यू वही दिख जाएगी, ठीक है, जो भी है तीन पांच दो वहां पे उसका अनुपात एक्चुअल बना था। क्लियर हो गई बात? ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया? सेवेंटी सिक्स आंसर आया, यस करके ओके करो, यस करके ओके करो। केवल लाल का नीला दिया है, टोटल बतानी थी क्या सर? हाँ बेटा टोटल बतानी थी सर, लाल गोलियों की संख्या बताई थी, कोई बात नहीं है ना, वहां पे यही क्वेश्चन ध्यान से टिक करना। क्लियर है? पॉइंट्स क्लियर हो गया? यस करके ओके करिए, ठीक है। एक स्टेप आगे चलते हैं, आठ के बाद में नौ नंबर, ये लीजिए। नौ नंबर में कह रहा है एल एम तथा एन का औसत वजन तिरानवे किलोग्राम है, यदि एल और एम का औसत वजन 89 हो, एम एन का औसत वजन 96.5 हो, तो एम का वजन कितने किलोग्राम होगा? सॉल्व कर दीजिए, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, सॉल्व करो जल्दी से, सॉल्व करो जल्दी से, सॉल्व करो, सॉल्व करो जल्दी से, दस मिनट बाकी है, दस मिनट में आप तेजी से खत्म करना है क्वेश्चन।
चलिए, मैंने कहा चेक कर लेते हैं। ये क्वेश्चन तरीका सिखाया था, एवरेज का क्वेश्चन है। आपको पता है तीन का औसत अगर तिरानवे है, एल एम एन यानी तीन, तीन का औसत तिरानवे है, तो आप कहोगे एनएटी से उसका टोटल कितना हो गया दो सौ नौ, तीन तीन नौ, तीन नौ सत्ताईस, टू सेवन नाइन। एल और एम का औसत वजन कितना है एट्टी नाइन, तो आपने कहा इन दोनों का टोटल कितना है, औसत होगा अगर 89, तो मैंने कहा इन दोनों का टोटल कितना हुआ दो नवी अट्ठारह, दो आठ सोलह, एक सत्रह। उसके बाद में कह रहा है एम और एन का औसत वजन कितना है 96.5। मैंने कहा एम और एन फिर से दो लोग हैं और दो लोग का औसत अगर 96.5 है तो एनईटी कहता है टोटल कितना है नौ छह बारह एक तेरह की तीन हाथ पे एक, नौ दो नवी अट्ठारह, अट्ठारह और एक हो जाएगा उन्नीस। इन दोनों को सम कर दीजिए और इसके साथ में जो भी वैल्यू आई हो इसको उठा के माइनस कर दीजिएगा। जैसे ही आप इसको चेक करोगे तो ये हो जाएगा आठ तीन ग्यारह और ये कितना हो जाएगा नौ एक दस सात सत्रह के साथ तीन सौ इकहत्तर, तीन सौ इकहत्तर में टू सेवन नाइन माइनस कर दीजिएगा, ये बच जाएगा दो और इधर वैल्यू बच जाएगी कितनी बानवे, ग्यारह में दो, ये बचेगा कितना के छह नौ, आंसर आ जाएगा 92। जिस जिसने 92 बताया वो सही है, सही है भाई, गुड, 92 है। क्लियर हो गई बात? तो चाहे इसको एवरेज कॉन्सेप्ट से हेल्प करिए या एनआईटी से लगा के दिखाइए, आंसर सबसे एक ही आएगा। पॉइंट्स क्लियर हुआ? एक स्टेप आगे चले, 92, 92, 92, सबका आंसर 92 सही है। क्लियर? एक स्टेप और आगे चलते हैं, सही। 92 मंजू, मुक्ति, 92 आकाश, गुड, ज्योति, अंकित, सही है भाई। जितने लोगों का आंसर तेजी से आया वो 92 वाले सबके सब सही है। 92। एक स्टेप और आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, ये लीजिए 10 नंबर। 10 नंबर को सॉल्व करिए तेजी से। कह रहा है महज 1250 रुपए के औसत मूल्य से तीन शर्ट खरीदता है, यदि 1450 रुपए के औसत मूल्य से दो और शर्ट खरीदता हो तो सभी खरीदी गई पांचों शर्ट का औसत मूल्य क्या होगा? सॉल्व करो जल्दी से, सॉल्व करो, सॉल्व करो जल्दी से, जल्दी सॉल्व करो। बस रेगुलर रहिएगा, क्लास में एब्सेंट एब्सेंट मत होइएगा, ठीक है ना। जो चीज ना आए पूछिए हम लोगों से, जो डाउट लग रहा है पूछिए, कोई प्रॉब्लम आ रही है उसको बताइए, है ना। बस रेगुलर रहिए, पढ़ाई करिए, क्योंकि आफ्टर लॉकडाउन समय नहीं मिलेगा। देखा था इस बार जो जो पेपर हुए थे, जो लोग रेगुलर पढ़ रहे थे वही सिलेक्शन ले पाए, जो रेगुलर नहीं पढ़ रहे थे सोचे लॉकडाउन के बाद में बहुत समय देगा आयोग, समय कहाँ दिया। वही चीज है, लॉकडाउन ओपन होने के बाद में समय फिर नहीं मिलेगा, पंद्रह बीस दिन में पेपर हो जाएगा। तो जो कंटिन्यू सही जगह पे पढ़ रहे होंगे उन्हीं का रिजल्ट बन रहा होता है, ठीक है ना। चलिए तेरह तीस तेरह तीस तेरह तीस, सही है भाई, गुड, तेरह तीस आ जाएगा, सिंपल सा था। आपको कह रहा है 1250 के औसत मूल्य से तीन शर्ट, तो मैंने कहा अगर 1250 के औसत से तीन शर्ट खरीदी होंगी तो एनएटी कहता है वैल्यू कितनी होगी, तीन पांच पंद्रह, तीन दूनी छह एक सात, तीन एक तीन, सैंतीस सौ पचास। फिर कह रहा है 1450 के हिसाब से औसत से दो और शर्ट अगर खरीदता है तो मैंने कहा इसकी अगर वैल्यू चेक करोगे तो आप कहोगे ये वैल्यू कितनी हो गई? दो पाँच दस चार आठ एक नौ और ये उनतीस सौ। तो मैंने कहा टोटल कॉस्टिंग कितनी हो गई? ज़ीरो पाँच, ये छह, तीन दो पाँच एक छह, छाछठ पचास। टोटल नंबर ऑफ़ शर्ट्स कितनी हो गई? पाँच। इसको डिवाइड कर दीजिएगा, एक्चुअल वैल्यू आपकी आ जाएगी। कितनी आती है जरा? तेरह सौ तीस। गुड, जो भी आ रहा हो चेक कर लीजिएगा। तेरह सौ तीस। जिस जिस आंसर तेरह सौ तीस बताया अपने खाते में जोड़ लीजिएगा। तेरह तीस तेरह तीस, इंदु, अंकित, आकाश, योगेश, ऋषि, ज्योतिष, अर्जुन, इंद्र, सही है भाई, सबका तेरह सौ तीस सही है। एक स्टेप आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये लीजिए, सॉल्व करिए ग्यारह भी तेज़ी से। कह रहा है पचास ओवर के एक दिवसीय मैच में टीम ए ने एक पारी में प्रति ओवर 6.1 की और रन से दर बनाए। टीम बी खेल रही है और 10 ओवर बचे हैं तथा मैच को टाई होने के लिए आवश्यक रन रेट 6.5 रन प्रति ओवर चाहिए। टीम बी का, टीम का बी स्कोर अभी क्या है? सॉल्व कर दीजिए भाई, जल्दी से बताओ। जितनी तेज पेन चला सकते हो उतनी तेज चलाया करो, मज़ा खूब आती है है ना? धीरे धीरे क्वेश्चन नहीं करना है, सॉल्व करिए। पीडीएफ आपको मिली जाएगी, आप बस केवल क्वेश्चन देख के तुरंत कॉपी पे आंसर बताइए कितना बना। चलिए भाई चेक कर लेते हैं, आ गया होगा। क्वेश्चन कह रहा है 50 ओवर के एक दिवसीय मैच में ए ने एक पारी में 6.1 की दर से रन बनाए। तो हमने कहा अगर 50 की औसत से 50 ओवर में 6.1 की औसत से रन बनाएगा तो एक्चुअल वहाँ कितने रन बने होंगे? आपने कहा होगा 305, 241, अर्जुन का आया 241, गुणा भाग ये जल्दी के गलत करता है, है ना? अर्जुन केवल गुणा भाग जल्दी करता है, ठीक। चलिए कह रहा है टीम बी खेल रही है और 10 ओवर बचे हैं और आवश्यक रन 6.5 चाहिए, तो आप कहोगे 10 ओवर में अगर 6.5 के एवरेज से उसको रन चाहिए तो आप कहोगे उसको नीट कितने रन की है? पैंसठ रनों की लीड है। 305 बन बने थे, पैंसठ रन दूसरी टीम को बनाने हैं, तो एक्चुअल उसने कितने बना लिए हैं? पाँच में पाँच गया ज़ीरो, 240 रन उसने बना लिए। 240, 240, 240, 240, हाँ अर्जुन 240, ठीक है ना। अर्जुन केवल क्वेश्चन की कैलकुलेशन जल्दी में गलत करता है, ध्यान रखना, पेपर मत गलत करिएगा, ठीक है। सही है भाई ज्योति, सही है, गुड। शत्रुघ्न सबका 240, 200, 260 ऋषि जी कहाँ से निकाल दिया? 240 होगा, 240। मुक्ति, ज्योति, ज्योति, अंकित, ज्योति सिंह का भी 240, बहुत बढ़िया ज्योति मिश्रा, ठीक है भाई, दोनों का आंसर सही है। ज्योति तुम कहाँ एब्सेंट रहती हो? ज्योति मिश्रा तो रेगुलर रहती है, ज्योति सिंह एब्सेंट हो जाती है, ठीक। एब्सेंट मत होया करो, टेस्ट टेस्ट पेपर में ज़रूर रहा करो, ठीक। चलिए टेस्ट पेपर आपको पता भी रहता है कि थोड़ा देर से चालू होता है, पौने बारह बारह बजे तक का, बारह बजे तक हम लोग चालू कर लेते हैं। टेस्ट पेपर के समय तक आ जाया करिए, टेस्ट पेपर आपका स्कोर बढ़ाता है, है ना। इसीलिए मैंने हमेशा कहा कि टॉपिक हम खत्म करते हैं, बट टेस्ट पेपर मिक्स जितना लगाओगे, जितना प्रैक्टिस करोगे, उतना ज्यादा रिजल्ट सेफ जोन होता है, ठीक है। चलिए अरे वो टाइप हो गया सर जी, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं, 11 नंबर भी कंप्लीट, ये लीजिए 12 नंबर, सॉल्व कर दो, बिल्कुल ओरल क्वेश्चन कर दो, पेन भी मत चलाना, ओरली बता दो इस क्वेश्चन को। 222 और 250 के बीच की सभी सम संख्याओं का औसत क्या होगा, इसको ओरली बता दो। अब रेगुलर रहेंगे ज्योति, अच्छा भाई ज्योति अब रेगुलर रहना, रेगुलर रहोगी तो हम जरूर तुम्हारा नाम लेके पूछते रहेंगे। आंसर बस तेजी से सॉल्व करो। ज्योति आंसर बताओ, ज्योति, शत्रुघ्न, प्रीति आंसर बताओ, अर्जुन, प्रियांशु जल्दी से बताओ, जल्दी से। टेस्ट पेपर में जरूर रेगुलर है, आज देख रहे हैं पेपर को थोड़ा सा हल्का लेके आए, फिर नेक्स्ट क्लास वाला टेस्ट पेपर फिर कल का देखेगा बिल्कुल डिफर दिखाएँगे, एडवांस के भी क्वेश्चन हर तरह से हम लोग सॉल्व करेंगे। 236, 236 मैच कराओ भाई, 236 बता रहे हैं, गुड, आ चुका होगा आंसर। 236 ओरल करने का सिखाया था, एवरेज का कॉन्सेप्ट है। आप कहोगे 222 और 250 के बीच सभी सम संख्या, और सम संख्या या विषम संख्या जो भी होती हैं, आप कहते हो ये क्या हो जाती है, कॉन्सेक्यूटिव सीरीज बना रही होती है, अर्थात इन एपी के फॉर्म में हो सकती हैं। आप कहोगे क्या ये अगर 222 है तो अगली क्या होगी, आप कहोगे 224 होगी, अगली क्या होगी, एंड सो ऑन केस करके 250। और इसका कॉन्सेप्ट सिखाया है क्या, फर्स्ट एंड लास्ट का by two, first and last का sum by two, consecutive series देखी नहीं कि फर्स्ट एंड लास्ट का सम बाई टू, आपने तुरंत कर दिया 222 प्लस 250 बटे में 2, वैल्यू चेक किया 2 5 2 7 472 बटे 2, अर्थात कितने के 2 3 6 236। ये आंसर जिस जिसने बताया उसका सही है, 2 3 6 2 3 6 2 3 6, गुड, सबका आंसर 2 3 6 सही है। क्लियर हो गई बात, पॉइंट्स क्लियर हो गया, अर्जुन क्लियर है, ठीक। एक स्टेप आगे, अभी तक किसके नंबर बन रहे हैं, हैं? चलिए भाई एक स्टेप आगे चलते हैं, ईमानदारी से जोड़ के बताइएगा लास्ट में नंबर, बस एंड होने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह जल्दी से सॉल्व करो, अभी बहुत तेज चलेंगे, सॉल्व करो जल्दी से। एक विक्रेता छह रुपए में सात के लिए खरीदता है और सात रुपए में छह के लिए बेचता है, इसका परिणाम क्या होगा, अर्थात उसको फायदा होगा कि नुकसान होगा? जल्दी से बताओ, फायदा होगा तो कितना होगा, नुकसान होगा तो कितना होगा, जल्दी से बता दो। टू रॉन्ग एट गलत, बहुत बढ़िया, टू रॉन्ग एट गलत, सही है भाई, टू रॉन्ग एट, एट सही, <laughs> टू रॉन्ग एट सही, अच्छा ऋषि जी। चलिए, यानी दस क्वेश्चन की कहानी है, बच्चे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं किए क्या? <laughs> चलिए चारू आरती 236, 236 बता रही है चारू आरती, 222 प्लस 250, हाँ वो ठीक है चारू, वो सही है बेटा। आकांक्षा जीरो जीरो, चलिए कोई बात नहीं। इसका जल्दी से बताओ हितेंद्र, इसका आंसर जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन को भी तेजी से। एक विक्रेता छह रुपए में सात के लिए खरीदता है, सात रुपए में छह के लिए बेचता है, इसका परिणाम क्या होगा, प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा? अच्छा हितेंद्र बता रहे हैं कुछ नहीं होगा, यानी नो प्रॉफिट नो लॉस। बहुत बढ़िया सत्रह, नो प्रॉफिट नो लॉस, बच के नो अभी <laughs> नहीं, नहीं लिखे, चलिए लिख दिए, अब क्वेश्चन देख लेते हैं। अर्जुन जल्दी से आंसर बताओ, ज्योति। चलिए ये कॉन्सेप्ट सिखाते हैं, जब जब आपको प्रॉफिट एंड लॉस पढ़ाया तो सिखाया है कि देखने में लगेगा no profit no loss but actual नहीं होता। क्या कॉन्सेप्ट सिखाया था?
मैंने कहा ये हो गया सीपी और ये हो गया एसपी। अब आपको इसमें सारी चीज सिखाई थी, एक तो कर सकते हैं एक रुपए में करके, दूसरा मैंने कहा था एक साइड पे लिख दीजिएगा प्राइस, एक साइड पे लिख दीजिएगा क्वांटिटी, बस अप्लाई कर दीजिएगा। छह रुपए में सात, दूसरे कंडीशन में जब बेच रहा है तो कितने में, सात रुपए में छह। मैंने कहा तुरंत इनके क्रॉस प्रोडक्ट का डिफरेंस यानी उनचास माइनस छत्तीस। अब ये वैल्यू अगर पॉजिटिव निकल के जाएगी तो आपको अगर लाभ होगा, अगर वैल्यू निगेटिव निकल के जाएगी तो आपको अगर लॉस होगा, क्योंकि पॉजिटिव जा रही है तो हम कहेंगे लाभ होगा। कितने में, यही चेक किया क्रॉस प्रोडक्ट में छत्तीस परसेंट के लिए हंड्रेड से मल्टीपल कर दीजिएगा तो एक्चुअल उसको प्रॉफिट होगा कितने का होगा, तेरह बटे छत्तीस गुणे सौ, इतने का प्रॉफिट हो जाएगा। क्लियर हो गई बात? प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट होगा भैया इतने का। लमसम कितना हो गया ये छत्तीस दशमलव एक percent, thirty six point one percent आता है lump sum, thirty six point one percent का उसको प्रॉफिट हो जाएगा। पॉइंट्स क्लियर है? तेरह सौ बटे उनचास, तेरह सौ बटे उनचास, ठीक जो भी आ रहा हो। क्लियर? ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, एक्चुअल इसका आंसर कितना आ जाएगा, छत्तीस दशमलव एक परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। क्लियर हो गई बात? क्लियर है? तीन सौ पच्चीस बटे नौ, तीन सौ पच्चीस बटे नौ, छत्तीस जो बताया है वैल्यू वही उसका आंसर बन रहा है। छत्तीस दशमलव एक परसेंट का उसको लाभ हो जाएगा। तीन रॉन्ग दस सही। अरे सर आकांक्षा गौतम कोई बात नहीं, तेरह सौ बटे छत्तीस, हाँ भाई तेरह सौ बटे छत्तीस, ये आंसर जिस जिसने बताया था वो सही है। क्लियर हो गई बात? एक स्टेप और आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यस करके ओके करो जल्दी से, यस करके ओके करो। क्लास है क्या किसी की? कितने बजे, कितने बजे अभी तो क्वेश्चन करा दें? अरे कोई टेंशन नहीं, ठीक। क्या कहते हैं, साढ़े बारह बजे? अच्छा तो ठीक है, क्वेश्चन तो करा दे यार, उन्हीं के लिए तो क्वेश्चन लाए हैं, और क्या टेंशन ना लो। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह जल्दी से बताओ भाई। सही है सर, यस गुड। चलिए आंसर बताओ इसका फटाफट, चार पांच क्वेश्चन बचे हैं, तेजी से खत्म करते हैं। कह रहा है एक खनिज किसी व्यापारी को चालीस परसेंट के लाभ पर एक हीरा बेचता है, व्यापारी से पच्चीस परसेंट के लाभ पर ग्राहक को बेचता है। यदि ग्राहक ने इस हीरे को खरीदने के लिए छप्पन लाख रुपए का भुगतान किया हो तो खनिज को यह हीरा कितने रुपए में मिला? सॉल्व कर दीजिए, सिंपल सा क्वेश्चन है, सॉल्व करो जल्दी से, सॉल्व करो तेजी से, जल्दी से सॉल्व करो, मजेदार क्वेश्चन सॉल्व करो भैया, जल्दी से सॉल्व करो। ज्योति कहाँ टहलने चली गई जी, जल्दी से आंसर बताओ। अर्जुन, ज्योति, ज्योति मिश्रा आंसर बताओ जल्दी से। शत्रुघ्न, रूपांशी कहाँ ये गायब रहती है? दो दिन आती है, दो दिन गायब हो जाती है। आंसर बताओ। इंदु, ऋषि, अर्जुन, अंकित, ज्योति, शत्रुघ्न, ज्योति, योगेश, प्रशांत, प्रियांशु, ऋषि, सुभाष, आकाश, चलिए भाई चेक कर लेते हैं, आ चुका होगा। क्वेश्चन में कह रहा है ये इसने हिंट कहां पे दी है, छप्पन लाख रुपए का भुगतान किया, ये इसका हिंट है, ठीक। और खनिज को ये हीरा कितने मजा, तो आपको एक चीज हम सिखाते थे सेस कॉन्सेप्ट, याद है? मैंने कहा था हमेशा सेस कॉन्सेप्ट बस ध्यान रखिएगा, जब जब पढ़ाया प्रॉफिट एंड लॉस या परसेंटेज तो सेस कॉन्सेप्ट पे आपको खूब जोर दिलाते थे। मैंने कहा हाँ भाई गुड, ये देखिए आ गया बत्तीस बत्तीस, ये आप बताइए सर, अरे हम तो बता ही देंगे, बत्तीस लाख होगा, सिंपल सा था। मैंने कहा सेस कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा, मैंने कहा ये कोई भी प्राइस रही होगी खनिज के लिए, अगर इसने चालीस परसेंट के लाभ पर बेचा है तो चालीस परसेंट को आप क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो चालीस परसेंट को कितना, दो बटे पांच, अर्थात पांच वाली चीज को दो लेके बेचेगा प्रॉफिट, तो एक्चुअल कितने में सोल्ड करेगा, सात बटे पांच। और ये आगे वाले को पच्चीस परसेंट के लाभ पे बेचता है, तो आप कहोगे पच्चीस परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे चार, इसका मतलब आगे वाला कितने में बेचेगा, पांच बटे चार, और यही वैल्यू तो भुगतान हुई जो कि कितनी हुई, छप्पन लाख के हो गई। जैसे ही सॉल्व करेंगे ये कैंसिल हो गया, सात अठे छप्पन हो गया, आठ चौको बत्तीस हो गया, तो इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस लाख। जिस जिसने आंसर बत्तीस लाख बताया वो एक्चुअल सही है। क्लियर हो गई बात, पॉइंट्स क्लियर है, बत्तीस लाख बत्तीस लाख बत्तीस लाख। तो ये प्रॉफिट एंड लॉस में जब आपको पढ़ा रहे होते तो सेस कॉन्सेप्ट खूब सिखाए हैं, ठीक है ना, सेस कॉन्सेप्ट बिना सेस कॉन्सेप्ट सब तरह से क्लियर है। यस सर, बत्तीस, गुड। ज्योति इतना डिले आंसर क्या बताती है, है ना। चलिए स्पीड से पेन चलाओ, चलिए जो जैसे क्लास में बताती थी वैसे ही बताया करो। क्वेश्चन नंबर चौदह के बाद में पंद्रह, पंद्रह नंबर देख लेते हैं। ये लीजिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन तेजी से सॉल्व करो। कह रहा है एक अनाज विक्रेता के पास सोलह सौ किलोग्राम गेहूं है, इसके एक भाग को उसने बीस परसेंट लाभ पर बेचा और बाकी बचे हुए भाग को, हिंट पकड़िएगा, बचे हुए भाग को बारह परसेंट लाभ पर बेचा। इस प्रकार उसे सत्रह परसेंट लाभ हुआ, उसने बीस परसेंट लाभ पर कितना गेहूं बेचा? सॉल्व कर दीजिए, सॉल्व करो ज्योति तेजी से, तेजी से सॉल्व करो। नेट स्लो है पेन नहीं सर, अरे गुड शत्रुघ्न, नेट स्लो है पेन नहीं, सही है। सॉल्व करो जल्दी से, जल्दी सॉल्व करो। इसका भी आंसर फटाफट बताओ। बीस परसेंट के लाभ पर कितने किलोग्राम गेहूं बेचा? खुशबू, खुशबू बता रही है पी, पी क्या है, जल्दी बताओ आंसर। अर्जुन इतना समय लगाएंगे, चलिए चेक कर देते हैं। क्वेश्चन यहाँ पे आपको सिखाया था, जब कभी भी टोटल का गिवन हो, और देखिए यहाँ पे टोटल गिवन हो गया, सोलह किलोग्राम गेहूं था, इसको उसने कुछ हिस्सा बीस परसेंट पे बेचा और बाकी बारह पे बेचा, लेकिन इसने टोटल की बात करी उससे कुल पर, कुल पर सत्रह परसेंट लाभ हुआ। और सिखाया था, गुड प्रशांत शुक्ला एक हजार। अब यहां सिखाया था अगर टोटल गिवन हो तो एलिगेशन लगाइए और कुछ नहीं। आपने कहा ये सोलह सौ किलोग्राम केजी था गेहूं था, इसको उसने सत्रह परसेंट गेन कर रहा है टोटल पर, और फिर वो कह रहा है एक साइड पे हमने कह दिया ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट है, और एक साइड पे मैंने कह दिया 12 परसेंट प्रॉफिट है, और इस टाइप के क्वेश्चन में इसका कहता है एलिगेशन लगाइए, इसका डिफरेंस इधर, इसका डिफरेंस इधर, ये वैल्यू बनी पांच, ये वैल्यू बनी तीन, हमको पता है ये टोटल कितना हो गया आठ, आठ बराबर सोलह सौ के, तो एक बराबर भैया कितने के, दो सौ के। क्वेश्चन ने कहा बीस परसेंट, बीस परसेंट का मतलब पांच, पांच का मतलब दो सौ का कितना हो जाएगा एक हजार। जिस जिसने आंसर एक हजार बताया था वो सबके सब सही है। One thousand, one thousand, one thousand, one thousand. Arjun clear हो गया? तो जब कभी भी टोटल का देखिए नहीं कि सिर्फ एक ही चीज लगाना है, एलिगेशन। क्लियर? अगर टोटल नहीं दिया होता तो हमने कहा था आपसे निकाल के रख दिया करिए, यानी कोई वो वैल्यू अगर बता रहा होता तो हम कहते सोलह सौ पे उतना कितना परसेंट है लाभ है, तो हम वो वैल्यू खुद लिख देते। यानी टोटल दिया है तो कोई बात नहीं, अगर टोटल नहीं दिया तो वैल्यू निकाल के रख देंगे। क्लियर? गुड, नाइस, ठीक, एक हजार हो गया, एक स्टेप आगे। ज्योति का भी आंसर आया? अभी नहीं आया, आ गया आंसर, अब की बार आ गया, सही है भाई, एक हजार आएगा, एक स्टेप आगे। क्वेश्चन नंबर सोलह, ये लीजिए क्वेश्चन नंबर सोलह, सॉल्व करो तेजी से, सॉल्व करो तेजी से। पुराने टू व्हीलर के विक्रेता ने एक स्कूटर छियालीस हजार रुपए में बेचा और उसे कुछ नुकसान हुआ, यदि उसने अट्ठावन हजार रुपए में बेचा होता तो उसका लाभ उसके नुकसान से दुगना होता। बहुत अच्छा क्वेश्चन, आज के टेस्ट पेपर का थोड़ा सा एक अच्छा सा क्वेश्चन देखने को मिला ये, ठीक। बताओ भाई, क्वेश्चन क्या रहा है, स्कूटर का लागत मूल्य क्या होगा, सॉल्व करो तेजी से। लागत मूल्य क्या होगा, तेजी से सॉल्व कर दो फटाफट। आंसर बताओ। दीक्षा, दीक्षा कहाँ थी तुम इतने दिनों से, एब्सेंट रही नहीं थी, बहुत दिनों बाद दिखी हो। मंजू एक हजार, अच्छा ये पुराने वाले आंसर है, इधर का बताओ जल्दी से। दीक्षा आंसर बताओ। रेगुलर रहा करो दीक्षा, क्लास तो आप लोग को पता ही है सबको मेरी, है ना। ट्यूसडे एंड वेडनेसडे ग्यारह से लेके साढ़े बारह। चलिए भाई आंसर आ गया पचास हजार, प्रशांत शुक्ला ने बताया पचास हजार, मैच कराओ भाई, पचास हजार आंसर आ रहा है, पचास हजार मैच कराओ। प्रशांत का आंसर आया तेजी से, बहुत बढ़िया प्रशांत। प्रशांत आजकल रेगुलर पढ़ रहा है, कंटिन्यू। चलिए भाई चेक कर लेते हैं, पचास हजार जो बताया था उसने एक्चुअल सही बताया था। आप कहोगे छियालीस हजार रुपए था, छियालीस हजार रुपए था, इसको यहाँ पे बेचने से उसे नुकसान हुआ, तो मैंने कहा अगर इसको बेचने से नुकसान हुआ तो इसका मतलब ये क्या है, लॉस की बात कर रहा है। फिर वो कह रहा है उसे अट्ठावन हजार रुपए में जब बेचा गया, यानी फिफ्टी एट थाउजेंड में जब बेचा गया तो उसको एक्चुअल क्या हुआ, उसको लाभ हुआ, यानी ये मैंने कहा उसको प्रॉफिट हो गया। बट इस केस में प्रॉफिट की बात बता रहा है, ये प्रॉफिट है कितना, प्रॉफिट को लॉस से कंपेयर कर रहा है कि ये जो लाभ था एक्चुअल नुकसान से दुगना था, तो हम कह सकते हैं प्रॉफिट की जो वैल्यू होगी टू टाइम्स लॉस की होगी। क्लियर? तो हम कह सकते हैं इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना, आपने कहा इन दोनों के बीच का डिफरेंस आ जाएगा ट्रिपल जीरो, तो ये हो गया आठ में छह गया दो, बारह हजार, बारह हजार हो गया। और अगर इसकी वैल्यू एल है और प्रॉफिट की वैल्यू टू एल हो गई तो हमको ये पता चल गया एक्चुअली वैल्यू कितनी हो गई, थ्री एल की हो गई। और यही हमने कहा ये लॉस टोटल कितना है, तीन के बराबर, एक्चुअल लॉस की वैल्यू निकल गई चार हजार, चार हजार का उसको लॉस हो रहा था, तो हमने कहा अगर चार हजार का लॉस हो रहा है तो छियालीस हजार में अगर चार हजार और जोड़ देंगे तो उसकी कॉस्टिंग पता चल जाएगी हमको कितने की, पचास हजार की। तो जिस जिसने पचास हजार बताया था वो एक्चुअल सही बताया था। क्लियर हो गई बात? पचास हजार, पचास हजार, पचास हजार, पॉइंट्स क्लियर है? तो ये भी आपका क्वेश्चन कंप्लीट है। आज का फाइनल लास्ट क्वेश्चन उसको भी देख लेते हैं। क्लियर? एक स्टेप और आगे चलते हैं। यस करके ओके करो। ज्योति यस सर, पचास हजार, हाँ भाई पचास हजार है। क्लियर? ये कॉन्सेप्ट क्लियर आ गया। इसको तेजी से अप्रोच बनाया करिए, ओरल हो जाता है, ठीक है ना। ये आपको लिख के दिखाना पड़ रहा है, इसलिए ध्यान रखिएगा। आप जब करिएगा ओरल इसको करा करिए। एक लॉस थी, एक प्रॉफिट थी, इसका मतलब वहां पे पॉजिटिव ही जाएगी वैल्यू। क्लियर? सर जी हमें तो नींद आ रही है, आकांक्षा तिवारी अच्छा नींद आ रही है, मैथ्स में अगर नींद आ रही है तो बिटिया बहुत दिक्कत होने वाली है, है ना, मैथमेटिक्स में नींद नहीं आनी चाहिए। आज का लास्ट फाइनल लिख दीजिए, बिल्कुल बेकार टाइप का क्वेश्चन है। पचास हजार का, पचास हजार का 120% का पॉइंट जीरो एट परसेंट कितना होगा? आज का फाइनल लास्ट क्वेश्चन, इसको यहाँ पे कंप्लीट करते हैं हम लोग। जल्दी से बता दीजिए, ओरल बताओ यार, ये वाला ओरल बताओ, इतना बड़ा क्वेश्चन थोड़ी ना जो पेन चलाना पड़े। आंसर टाइप करो देख के। पचास हजार का एक सौ बीस परसेंट, दो जीरो ये चले गए होंगे, पॉइंट जीरो एट से दो जीरो और चले होंगे, पूरे चारों जीरो कट गए होंगे, तो ये वैल्यू कितनी बनी, बारह पंचे साठ, साठ से एक जीरो नीचे कैंसिल हो गया, और छह अट्ठे अड़तालीस, अड़तालीस इसका आंसर आ जाएगा फोर्टी एट। क्या दिक्कत थी, फोर्टी एट आएगा। अरे पॉइंट नाइन सिक्स कहां से बता दी, फोर्टी एट आ रहा होगा। चेक करो भाई, चेक करो भाई, फोर्टी एट आ रहा है क्या, मैच कराओ भाई, फोर्टी एट आ रहा होगा, चेक करो भाई, फोर्टी एट, फोर्टी एट आ रहा होगा, फोर्टी एट, हाँ good, point nine six into five जो कर रहे हैं फोर्टी एट आ रहा है। सिंपल था क्वेश्चन, कुछ भी नहीं था, ओरल थोड़ा करने की आदत डालिए। आप कहोगे ये पचास हजार था, पचास हजार का एक सौ बीस परसेंट, काकी के नानी ने सासी को याद किया, गुणा भाग होता है, सिखाया था, सौ पॉइंट जीरो एट, तो हम कहेंगे आठ, ये बटे में सौ, और पॉइंट लगा था दो के बाद में तो ये सौ, और जब आप इसको सॉल्व करोगे तो एक्चुअल ये अड़तालीस ही दिख रही होगी वैल्यू। क्लियर हो गई बात? तो आज के क्वेश्चन हम लोग कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट क्लास में कल फिर से एक नया टॉपिक चालू होगा और फिर वही चीज ठीक पौने बारह बजे के आसपास हम लोग का क्या होने लगता है, टेस्ट पेपर हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। तो ध्यान रखिएगा पौने बारह बजे तो हर हाल में प्रेजेंट हो ही जाइएगा, ठीक है। इतना भाई कंप्लीट करिएगा, ठीक है। फिर इंजॉय करिए, अच्छे से घर पे रहिए, मास्क वास्क लगा रहिए, घूमिएगा नहीं और रेगुलर क्लास रहिए, ठीक है। Thank you, thank you so much.